अधातु नॉन मेटल्स बच्चों, अब हम अधातुओं के बारे में जानेंगे। अधातुओं के गुण धातुओं के विपरीत होते हैं। धातु चमकती है और कठोर होती है, अधातु ऐसी नहीं होती है। अधातुएँ भंगुर, ब्रिटल होती है और उनमें चमक भी कम होती है। वे आघातवर्धनीय नहीं होती है। कार्बन, सल्फर, फास्फोरस अधातु है। अधातुओं के भौतिक गुण। नंबर वन, भौतिक अवस्था। ठोस, द्रव और गैसीय अवस्था को ध्यान में रखते हुए सामान्य तापमान पर अधातुएँ इन तीनों अवस्थाओं में पाई जाती है। उदाहरण, ठोस, कार्बन, सल्फर, फास्फोरस, द्रव, ब्रोमीन, गैस। वायु अवस्था में हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ये अधातुएँ पाई जाती है। चमक। अधातुओं में चमक नहीं होती, अर्थात अधातुएँ चमकती नहीं, जैसे कार्बन, फास्फोरस। परंतु हीरा अधातु इस गुण का अपवाद है, क्योंकि हीरा चमकता है। हीरा कार्बन का व्युत्पन्न है। आयोडीन क्रिस्टल भी इस गुण के अपवाद है। ये भी चमकते हैं। कुछ अधातुएँ रंगहीन होती है तो कुछ अधातुएँ विभिन्न रंगों में पाई जाती है, जैसे कार्बन यानी कोयला जिसका रंग काला होता है। ये तो हमें पता है। भंगुरता। अब मुझे बताइए, यदि हम कोयले पर हथौड़े को मारे तो क्या होगा?
सर, कोयला छोटे छोटे टुकड़ों में बिखर जाएगा।
बिल्कुल सही, कोयला टुकड़ों में टूट जाता है। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि अधातुएँ नरम होती है। हीरे को कार्बन का एक रूप माना जाता है, लेकिन हीरा सबसे कठोर पदार्थ है, इसीलिए हीरा इस गुण का अपवाद है। तन्यता और आघातवर्धनीयता। अधातुएँ को बारीक तारों में नहीं खींचा जा सकता, अर्थात अधातुओं में तन्यता नहीं होती। साथ ही अधातु को पीटकर उसका पतरा नहीं बनाया जा सकता। इसका मतलब है अधातुएँ आघातवर्धनीय नहीं होती है। ऊष्मा एवं विद्युत चालन। अधातुओं में ऊष्मा का संचालन नहीं होता है, यह बिजली के संचालन भी नहीं कर सकते, इसीलिए अधातुओं को ऊष्मा और बिजली के खराब संवाहक के रूप में जाना जाता है। परंतु ग्रेफाइट यह अधातु इसका अपवाद है। ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है। घनत्व। अधातुओं का घनत्व भी बहुत कम होता है। गलनांक और क्वथनांक। धातुओं के गलनांक और क्वथनांक बहुत कम होते हैं, परंतु ठोस अवस्था में कार्बन और बोरॉन ये अधातु इसके अपवाद है।
ये अधातु उच्च तापमान पर ही पिघलते हैं। अधातुओं के गुण इस प्रकार है। उपधातु। बच्चों, अब हम उपधातुओं का अध्ययन करेंगे। हमने धातुओं और अधातुओं के गुण देखे हैं। हालांकि कुछ तत्व ऐसे भी हैं जिनमें धातु और अधातु दोनों के बीच के कुछ गुण दिखते हैं। ऐसे तत्वों को उपधातु कहा जाता है। उदाहरण आर्सेनिक, सिलिकॉन, जर्मेनियम, एंटीमनी। इसका मतलब है यदि हम इन तत्वों के गुणों पर विचार करें तो समझ नहीं आता कि ये धातु है या अधातु। इन तत्वों में धातु और अधातु के बीच के गुण होते हैं, इसीलिए ऐसे तत्वों को उपधातु कहा जाता है।